हेलो फ्रेंड्स, टाटा कंपनी के मालिक ratan tata ने एक बार फिर से सबके सामने दरिया दिल का एक उदाहरण पेश किया है। ratan tata की कंपनी tata steel ने कोविड नाइन्टीन से मरने वाले कर्मचारियों के परिवार के सदस्यों के लिए सामाजिक सुरक्षा योजना की घोषणा की है। tata steel ने ऐलान किया है कि कंपनी कोरोना से जान गंवाने वाले कर्मचारियों के परिजनों को कर्मचारी के रिटायरमेंट यानी 60 साल की उम्र तक उनके आश्रितों को पूरी सैलरी देता रहेगा। सैलरी का यह अमाउंट मृत कर्मचारी की आखिरी सैलरी के बराबर होगा। इसके साथ ही कंपनी ने यह भी बताया है कि इन कर्मचारियों के परिवारों को बच्चों की पढ़ाई, मेडिकल और आवास सुविधाएँ भी मिलती रहेंगी। इसके अलावा यदि कोई फ्रंटलाइन कर्मचारी काम के दौरान संक्रमित हो जाता है और उसकी मृत्यु हो जाती है तो कंपनी उसके बच्चों के ग्रेजुएट होने तक उसकी पढ़ाई का सारा खर्च वहन करेगी। टाटा कंपनी की इस घोषणा को काफ़ी लोगों ने सराहा है। जानकारी के लिए बता दें कि टाटा समूह की स्थापना अठारह सौ अड़सठ में जमशेद जी टाटा ने किया था। आज एक सौ तिरपन साल पुराना यह समूह आज दुनिया के 100 से ज़्यादा देशों में काम कर रहा है और टाटा ग्रुप में 100 से ज़्यादा कंपनी है। टाटा कंपनी से जुड़ी ये नॉलेज आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।